तो Exams with MS के एक और वीडियो में आपका स्वागत है और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कविवर बिहारी का जीवन परिचय। कक्षा 10 में भी है, कक्षा 12 में भी है संभवतः, और यूपी बोर्ड की परीक्षा आने वाली 2020 की परीक्षाओं में जीवन परिचय पूछे जाते हैं दोस्तों, कवि का और लेखक का। तो बिहारी, कविवर बिहारी एक बहुत ही आ, महान कवि रहे हैं, तो उनका जीवन परिचय हम बहुत ही शॉर्ट तरीके से किस तरह से याद कर सकते हैं, बहुत आसानी से, ताकि हम याद रख सकें। तो कुछ सूचनाएँ आप अपने माइंड में फिट कर लीजिए, अपने माइंड में रख लीजिए, तो आप उनका जीवन परिचय लिख देंगे। तो कौन-कौन सी है ये जानकारी, चलिए देखते हैं। तो दोस्तों नाम तो है आपका कविवर बिहारी और पिताजी का नाम है केशव राय। तो आप इस तरह से लिख सकते हैं दोस्तों कि कविवर बिहारी का जन्म सन 1603 ईस्वी में हुआ। इनके पिताजी का नाम केशव राय था। इनका जन्म स्थान भी आप लिख सकते हो कि इनका जन्म, इनका जन्म बसुआ गोविंद नगर में हुआ, जो कि अब ग्वालियर में है। इस तरह से आप बना बना के लाइंस बना लो। अगर आपको ये पॉइंट मालूम रहेंगे तो आप लाइंस आसानी की आसानी के साथ बना लोगे। अगर आप, आप में लिखने की क्षमता है, अगर आप बना के लिखने की क्षमता रखते हो तो आप ये बना लोगे। भाषा शैली में फिर आप उसी में थोड़ा सा बढ़ा सकते हैं कि इनकी भाषा शैली प्रौढ़ प्रांजल परिष्कृत, प्रौढ़ प्रांजल परिष्कृत एवं परिमाणित ब्रज भाषा का उपयोग इन्होंने अपनी रचनाओं में किया है। इनकी मुक्तक शैली है। अलग-अलग करके आप हेडिंग डाल के भी लिख सकते हो कि भाषा और शैली अलग, आप इस तरह से लिख सकते हो, हेडिंग डाल के भी लिख सकते हो। बस आपको ये जो बेसिक जानकारियाँ हैं वो आपको ध्यान रखनी पड़ेंगी कि नाम दोस्तों कविवर बिहारी और पिताजी का नाम केशव राय, जन्म हुआ सन 1603 ईस्वी में, बसुआ गोविंद नगर गोविंदपुर ग्वालियर में हुआ। और शैली यहाँ पे है प्रौढ़ प्रांजल परिष्कृत एवं परिमार्जित ब्रज भाषा, शैली मुक्तक है। और दोस्तों फिर आप हेडिंग डाल के लिख दो। अगर आप हेडिंग डाल के लिखते हो जीवन परिचय में दोस्तों, अगर आप कथा की तरह ना लिखें, बहुत ज़्यादा ना लिखें, लेकिन आप हेडिंग वाइज लिख देंगे तो मेन मेन सूचनाएं आपकी चली जाएंगी और आपको चार नंबर या जितने में भी जीवन परिचय क्लास टेन में पूछा जाता है दोस्तों, बारहवीं में तो चार नंबर, चार चार नंबर के दो जीवन परिचय आते हैं, एक कवि का आता है, एक लेखक का आता है। दसवीं में भी इसी तरह से कुछ मार्क्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, तो वहाँ पर भी आपको अंक आसानी से मिल जाएंगे। तो इनकी जो प्रमुख रचना है दोस्तों वो बिहारी सतसई है। निधन इनका सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ, तो आप लाइन बना के लिखेंगे इनका निधन सोलह सौ तिरसठ ईस्वी में हुआ। और एक बार एक, एक आध बार आप जब डिटेल जीवन परिचय पढ़ेंगे तो वहाँ पे भी आपको दो तीन सूचनाएं मिल चु-, मिल जाएंगी कि स्वाध्याय से अध्ययन किया होगा इन्होंने तमाम भाषाओं का। ज़्यादातर कवि और लेखक यही करते हैं कि उन्होंने घर पर ही पढ़ाई की, ठीक है। इस तरह से आप बना बना कर लिख सकते हैं। साहित्य में स्थान लिखा हुआ है।
साहित्य में स्थान क्या है दोस्तों? अपनी काव्यगत भाव पक्ष व कला पक्ष विशेषताओं के कारण हिंदी साहित्य में बिहारी का स्थान अद्वितीय है, यानी कि बहुत ही अच्छा इन्होंने लिखा है, बहुत ही अच्छी कविताओं की रचना की है, बहुत अच्छा काव्य लिखा है। इस तरह से आप जीवन परिचय लिख सकते हैं बहुत आसानी के साथ। थोड़ा सा आपको ध्यान रखना है, थोड़ा सा माइंड लगाना है और थोड़ा सा बना के लिखना है। दोस्तों मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। हिंदी की सीरीज़ अभी चल रही है फ़िलहाल, दूसरे सब्जेक्ट की सीरीज़ भी लाएंगे। जैसा जैसा आप बताएंगे कमेंट में, हम जिसकी डिमांड होगी ज़्यादा हम उसी की सीरीज़ बनाएंगे। Chemistry, bio, physics, Hindi, English, जिस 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 सब्जेक्ट के आप कमेंट में बोलोगे मैं ज़रूर बनाऊंगा। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। Thanks for watching and listening me and good luck for future. Thank you and bye bye दोस्तों।